जैस्री करश्ण मित्रो मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 12 अगस्त 2023 शनिवार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टीवा भगवान शनिदेव की करपा से आज 12 में से साथ राशी वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा इन साथ राशी वालों में आज है मेश, मित्वन, करक, सिव्ह, कन्या, धनू और मकर राशी वाली लोग वही अन्य राशी वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे तो मित्रो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्यका राशी फल नई नई यानवरधक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करती रहें तो आज स्रावनमा सकरश्ण पक्षे की एकादशी तिथी है शनिवार का दिन है आज दिन की सुरुबा तमरगशिरा नक्षत्र से होगी और मिथुन राशी में चंदरमा का संचरन होगा आज सुरियो दई प्रातहकाल पांच बच के 48 मिनिट पर होगा और सुरियास्त साम के 7 बच के 3 मिनिट पर होगा आज राखुकाल प्रातहकाल 9 बच के 7 मिनिट से आरम बहु करके प्रातहकाल 10 बच के 46 मिनिट तक राखुकाल रहेगा तो आज राखुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वन नया कारी शुरू नहीं करें इस समय अवधी में किसी भी नहीं वस्तू की घरीदारी करने से भी बचें आज दिशा सुल रहेगा पूर्वदिशा में तो आज के दिन आप पूर्वदिशा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक वन नया कारी शुरू नहीं करें पूर्वदिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतियावश्यक हो तो आज उड़ा दखा करके अथवा अपने इश्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक सेधिक संख्या में जाब करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सर्वसरेष्ट अतिसरेष्ट महुर्ट अवीजीत महुर्ट आरंब होगा प्राता हकाल 11 बच के 69 मिनट से आरंब हो करके दोपार 12 बच के 52 मिनट तक सर्वसरेष्ट वश्रुब महुर्ट रहेगा इस महुर्त में आप कोई भी शुब मांगलिक व नया कारिय आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस महुर्त में आप कर सकते हैं तो आप जानी अपनी जन्म राशी के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज की दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाए करना चाहिए जिससे की दिन आपका शुब रहे और कारी छेत्र में भी आपको सफलता मिले तो मेंस राशी से भाग्य का साथ भी मिलेगा दिल खोर करके भाग्य का स्वागत करें आज आपका शुब अंकर्मों है शुब रंग स्काइप लिव रंग है आज आपको भाग्य का साथ 90% प्रतिसेतर प्राप्त होगा आज आपका विशे शुपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पस्चाथ शनी देव को तिल का तेल अरपित करें यह था शक्ति शनी देव के नाम मंत्रों का जाब करें आपको सफलता मिलेगी अगली राशी है व्रशब व्रशब राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि हर व्यक्ति को किसी विशेश उद्देश की पूरती के लिए जमीन पर भेजा गया है भाग्य ने आपके लिए भी कुछ अच्छा सोचा हुआ है आपको बहुत जल्दी कोई बड़ा फाइदा मिलने वाला है आज आपका शुब अंक अच्छे है शुब रंग आपका पिंक रंग है पिंक रंग का प्रयोकारी छेतर में अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी आज आपको भाग्यकासाथ 80% प्राप्तों होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राता हकाल इस्टनान करने के पश्चाथ शनी देव की यथा शक्ती पूजा करें नाम मंत्रों का जाब करें तो इससे कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि अपने आप पर आत्म विश्वास बनाए रखें और नई जिम्मेदारियों को लेने से नहीं डरें संबंदों में काम्याभी मिलेगी बस आप अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ें अपने पार्टनर को बताएं कि आप उन्हें कितना चाहते हैं आज आपका शुब अंक पांच है शुब रंग आपका ब्लू रंग है ब्लू रंग का प्रयोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी आज आपको भाग्य का साथ पिचोंतर प्रतिसत अप राप्तों होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राता हकाल इसनान करने के पस्चाथ सनी दिवता के मंदिर में काले उड़त का दान करें आपको सफलता मिलेगी अगली राशी है करक करकर आशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज दूसरों को खुद से पहले रखना छोड़े इससे आपको कश्ट होगा और आपको आर्थिक नुकसान भी उठाना पड़ सकता है परिवार पर ध्यान दें और लाइप वाटनर और बच्चों के सांथ समय व्यतित करें मूड आपका अच्छा रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंक दो है शुब रंग आपका नीला रंग है नीले रंग का प्रयोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी आज आपको भाग्यका सांथ सब्तर प्रतिसत प्राप्तों होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राता हकाल इसनान करने के पस्चार भगवान शनी देवता को तिल का तेल अरपित करें काला वस्तर अर्पित करें इससे कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली रासी है सिम्हुन सिम्ह राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि जो कुछ दिखता है वह सही नहीं है और होता है वह दिखता नहीं है आप भी इस समय भ्रह्म जाल में फसे हुए हैं जो आपको गलत निरने लेने के लिए विवस्ट कर सकता है इसलिए आज आज आपको सोच समझ करके निरने लेना चाहिए अपनी जिम्मेदारियों को समझना चाहिए आज साहस के साब काम करेंगे तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी आज आपको भागेशाली अंक एक है शुबरंग आपका केसरिया रंग है केसरिया रंग का प्रयोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी आज आपको भाग्य कासाथ 85 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राता हकाल इसनान करने के पस्चाथ भगवान शनी देवता के नाम मंत्रों का जाब करें तो इससे कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है कन्यान कन्याराशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि अगर आपके सपनों को कोई पूरा कर सकता है तो वह केवल आप अस्वयब ही है अपने आप पर ध्यान दें और जो कुछ हो रहा है उसे अपने हाथों में लेकर सुधारने का प्रयत्न करें जीवन को अच्छा बनाने का यही एक तरीका आपके लिए है आज आपका भाग्येशाली अंकचार है शुबरंग आपका हरा रंग है अगली राशी है तुला राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि अगर आपको कुछ मिलता है जिसकी आपको जरूरत नहीं है तो भी आप उसे समाल करके रखें हो सकता है कि उसकी किसी और को जरूरत हो दूसरों की मदद करना आज आपके लिए सोभागी के द्वार खोल सकता है आज आपका भाग्यशाली अंकछे है शुबरंग आपका स्लेटी रंग है स्लेटी रंग का प्रयोकारी में आप अधिक सदिकाप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी आज आपको भाग्यकासान सत्तर प्रतिसत प्राप्तों होगा आज आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राताहकाल इसनान करने के पश्चाद शनी देव की गंद अक्षत की दारा पूजन करें और स्रिफल अर्पित करें ये था शक्ति शनी देव के नाम मंत्रों का जाब करें तो आपको सफलता मिलेगी अगली राशी है व्रश्चिक व्रश्चिक राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आपके लिए सभी सर्वोत्तम समय बना हुआ है आप जो कुछ भी करना चाहते हैं उसे आप कर सकते हैं आप जिस किसी भी काम में हाट डालेंगे उसमें आपको सफलता मिल जाएगी आपको आगे बढ़ने के नए अवसर भी मिलेंगे आज आपका भाग्यशाली अंक एक है शुबरंग आपका बादामी रंग है बादामी रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी आज आपको भाग्यका साथ 85 प्रतिसरत प्राप्तो होगा आज आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राताहकाल इसनान करने के पस्चाथ सनी देवता को मिठाई का वो गर्पित करें सनी देव के नाम मंत्रों का जाप करें तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है धनू धनू राशी वालों के नसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आप जो भी निर्णई लें सोच समझ करके लें आज एक मामूली गलती भी आपके पूरे जीवन को या कारी को खराप कर सकती है रिलेशन्चीप में आगे बढ़ने की सोच रहे हैं तो अभी आपको रुखना चाहिए समय आपके लिए ठीक नहीं है आज आपका भाग्यशाली अंक दो है शुब रंग आपका स्लेटी रंग है स्लेटी रंग का प्रेव कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी आज आपको भाग्यकासाद 55 प्रतिसतर प्राप्तों होगा तो आज आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राता हकाल इसनान करने के प्रश्चाद भगमान शनी देवता को रितू फल का वो गर्पित करें यथा शक्ती शनी देव के नाम मंत्रों का जाब करें इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है मकर मकर राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि खुद पर संदेह करना छोड़ना चाहिए और पूरे जी जान के साथ अपने लक्ष की प्राप्ती में आपको जुट जाना चाहिए दिन आपका बहतर व्यतित होगा सामका समय परिवार के साथ गुमने फिनने के लिए काफी बहतर है आज परिवार जनों का सहयोग आपको मिलेगा कोई अटका हुआ काम आपका पूरा हो सकता है आज आपका भाग्यशाली अंक साथ है शुबरंग आपका हरा रंग है हरे रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिकसदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लापकी प्राप्ती होगी तो आज आपको भाग्यकासात सत्तर प्रतिसद प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चार भगवान शनी दिवताव को मिठाई का वो गरपित करें और काली द्वजा का मंदिर में दान करें इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है कुम्ब कुम्ब राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा किसी बड़े प्रोजेक्ट में पैसा इन्वेश्ट कर सकते हैं जो आने वाले समय में आपको मोटा लाब दिलवाएगा खुद के लिए समय निकालें और रिफ्रेस रहने के लिए कहीं गुमने फिनने आ आप जा सकते हैं आज घर में भी कोई अच्छा आयोजन हो सकता है आज आपका भाग्यशाली अंक चार है शुमरंग आपका हरा रंग है हरे रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी तो आज आपको आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है मीन मीन राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज जो है आपको सच को स्विकार ना चाहिए जैसा है जो कुछ है उसी रूप में स्विकार करके आगे बढ़े आपको सफलता मिलेगी समय थोड़ आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज आपको भाग के का साथ 80% प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपा इस प्रकार से है कि प्राताहकाल इसनान करने के पस्चाद भगवान शनी देवता की यथा शक्ति पूजा करें शनी देव को पंचमेबा का भोग अर्पित करके शनी देव के नाम मंत्रों का जाप करें तो इससे कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी तो मित्रो आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैसरी करशन मित्रों फिर मिलेंगे।